सबी बिरुजगार लोगों को नमस्कार कोई परहाई लिखाई पर बात होगी नहीं क्योंकि परहाई लिखाई करने से कोई फैदा है नहीं परहाई लिखाई कराके ही क्या करेंगे जब आपको रोजी रोटी हो ही नहीं सकता आपके परहाई लिखाई से समस्या इस बात की है हमारे देश में कि मोदी जी केवल अपने मन की बात करते हैं कभी इस जनता के भी मन की बात सुन लिया किजिए बहुत बार मन की बात हम लोग सुन चुके हैं परेसान हो गए है भाईया बिरोजगारी इतनी बड़ी हो गई है इतनी बड़ी हो गई, इतनी ज़्यादा बिरोजगारी हो गई है कि ज़रा सोच के देखिए कि एक पढ़ा लिखा वेक्ती जो गुरूप D के लिए जो कि B.A.C. कर चुका है, B.A. कर चुका है, M.A. कर चुका है, PhD कर चुका है, गुरूप D के लिए फर्म भरता है और हाई कर और बिद्यार्थी फॉर्म भरता है भाईया सोचने वाली बात है मोदी जी और हाई करोर जनसंख्या युवाओं का कम नहीं होता है और हाई करोर है तो उसके माबाप भी जोर लीजे भाई बान जोर लीजे और वो युवा है तो उसके पडिवार का निगाठी का हुआ है उस उससे एक आस जुरा हुआ है उस पड़िबार का प्लीज आपसे हाथ जुर कर बिनती है हमारी अब कहिएगा कि आप पगला काहे गया है लोग कहेंगे कुछ नेता लोग देखो हमरा कोई पार्टी या पॉलेटिक से कोई मतलब नहीं है जैसा बीजेपी वही साही कॉंग्रेस वही साही आरजेडी वही साही जदियू सबका हाल वही है अगर कॉंग्रेस का हाल बेकार नहीं होता तो बीजेपी नहीं आता और आरजेडी का बुरा हाल नहीं होता तो जदियू नहीं आता सबका यही समस्या है मुझे किसी पाटी से मतलब नहीं है लेकिन मुझे अपने परदान मंतरी नरिंद्र मोधी जी से मतलब है यह चातर Common Bunilah को जिताया है और केवल आपको अपने मन की बात करने के लिए परदान मंतरी नहीं बनाया था besold Tब लोग मैंने भी 10 रुपाय बाता है जब आप तेश के जहते अगर कोई क्योंकि मीडिया वाले आपके हिसाब से चलते हैं मीडिया वाले वही चीज दिखाते हैं जो लोगों को देखने में मजा आता है लेकिन बेरोजगारी बेरोजगारी पर कोई बात नहीं करेगा भ्यू नहीं होंगे इसलिए बेरोजगारी पर बात नहीं होगा उसको चर्चा केवल चाहिए कि रिया चक्रवर्ती किसके साथ हाज घूम रही है कल कहां सोई थी परसु कहां सोएगी रिया चक्रवर्ती के बारे में ही केवल चर्चा होगा लोगों को मजाता है उस पर व्यू होता है तो वीडियो उसी पर बनता है उसी पर लोग चर्चा करते हैं क्योंकि चैनल का TRP बढ़ते रहे और ये मजबूरी है हमारी कि एडूकेशन चैनल वाले अब पर हाई न करवा के ये सब चीजे पर उतर गए हैं मैं आपको आज बहुत सारी बातें बताने वाला हूँ जो भी लोग हैं जिनको परसानी हो जह हमाँ चाहते हैं अब परसानी हो ये अ जहतका कर लिजएगा आपको इतना ही कर दीजगा कभी गोली मार देगा कोई तो याद रखे गा इतिहांस जब लिखा जागा तो मरने वाल बागने वाले और बीकने वालों में नहीं होगा सीधी सी बात है अब ये बिरुजगारी की आलम ये है भाईया कि अब आपको बता देते हैं पड़े लिखे लोग और हाई करोर एस्टुडेंट जो रेलवे का फर्म भरता है जिसमें 5-500 रुपे सरकार लेती है इस तरह से टोटल 12.5 अरब होता है रुपया यानि की 12 अरब 50 करोर बात समझ में आ रहा है हमें समझ में आ रहा है चुकि मैठ का मैं टीचर हूँ तो मुझे समझ में आता है हमारा गाउ में पाच रूपे ब्याज चलता है वो दी जी पाच रूपे साइंकरा महिना का ब्याज चलता है तीन रूपे माल लेते हैं कि मोटा रकम है तो तीन रूपे अब तीन रूपे से हमने निकाला तीन परसेंट से महिना का चुकि महिना में ब्याज चलता है गाउ में रेलबे वला फरम भरवा के लिएका सब को 5500 रुपया लेके अब आप कहिएगा कि एक्जाम के बाद तो हम 50 लोटा देते हैं लेकिन बात यहां यह है कि 20 तो आप लोटा दीजेगा 100 रुपया रख लिजेगा 400 लोटा दीजेगा लेकिन दूस साल में आपने बिजनेस कर लिय है नौ औरब का बहुत होता है नौ औरब कोई सथारन बात नहीं है अब देख लिजिए आप कहेंगे कि इतना बकर-बकर कर रहे बाई गरीब आद भी है जब मेरे काउंट में केवल एक लाख टेई सजार रूपया था ना तो एक लाख रूपय हम पी-म केर फंड में दिये थ अतना बात प्राव सब्सक्रिक है तु आदमें किसी के पास जो औकाद था एक रूपया, एक ग्यार रूपया, सव रूपया, पचास रूपया, एक करोड़, पांसो करोड़ एक हजार करोड़ लोगों ने योगदान दिया जिन से जो हो सका पूरा देस आपके साथ ख़ड़ा था आपके साथ ख़ड़ा था और याद रखिएगा कि यह यूवा बिरोजगार रहेगा ता आपके बिरुद्ध ख़ड़ा होगा भाई आप तक था पलप जाएगा इस बात पक्का सुन लीजिए काहें कि आज हम दिल से बात करें दिल से बात किये थे तब न ने आएगा हमारे यहाँ याद रखिएगा यह पूरे देश पूरा देश में अबवाल होने वाला है अगर सही टाइम से एक्जाम नहीं लिजेगा युवाओं को रोजगार नहीं मिलेगा ता आपके मन की बात नहीं होगी हमेशा यह जंता के भी मन की बात होनी चाहिए य आपको पता चलेगा हमारा घर भी करकट का है और फिर भी एकांट में एक लाग तेश अजार था एक लाग रुपया डोनेट किये थे ताकि हमारे देश में खुशा लिया और इस कुरोना वायरस से हमारा देश लरे यह भाई वह बच्चा के पैसा दिया हुए जो हम पढ़ भर भारत बनाईए खिलावना तो हम बनल है जैसे मन होता है आप खेल रहे हैं जो आप का रहा है लोग वही कर रहा है और हम कुन खिलावना बने खिलावना तो जंता बन चुका है आप लोगों का यह हमारे मोदी जी थे आई हमारे नितीस बाबू है इनका चाल सुनिएगा इनका चल क्या है अभी जब चुनाव आने वाला है तो इस बिहार पुलिस के बहाली निकाल देंगे बहारी संख्या में एकजामे को करवा लेंगे रिजल्ट नहीं देंगे अब एकजाम देके लड़ी का फसल है कि अगर नितिस जी नहीं आते है तो फिर आगे रिजल्ट नह साल में हुआ है आदमी बुर आगे जबानी में दिया था एकजाम और रिजल्ट आते तो बुरह जाएगा अब चुकि बिहार में एकजाम ऐसी होता है तो यह क्या होगा कि रिजल्ट होगा चुनाओं के बाद मजबूरन फिर नितिस कुमार जी को कुछनेंगे तो बिहार पुलिस के बहाली आजागा सारे बहाली दरोगर रोगा सोब के बहाली आएगा इक अब होगा चुनाओ के टाइम में भाया तो नितीस जी का जो ये था इसमें इन्होंने कहा कि नलजल का रख रखाव करने के लिए बाडो को दूदू हजार रुपईया मिलगा ए प्रभू इस दूदू हजार कहला दे रहे नलजल के दसा दिखा दे तेतिस हजार करोर रुपई आपने बिहार में नलजल पर खर्चा कर दिया आज आपको असलियत हम दिखाते हैं इस वीडियो में देखिएगा आप लोग जरूर आए वीडियो को अतना सेयर करिएगा कि मुख मंत्री से लेकर परदहल मंत्री तक पहुँचना चाहिए नलजल का इस्थिति क्या है बेरोजगारी बेरोजगारी तो भई आपने ऐसी पहुंचा दिया है यहां पर कि लोग अब कुछ करने लाइक नहीं है आप अगर आत्म निरभरे बनाना था खिलाओना बनाना ही था कहला परहवारा है शुरूए से खिलाओने बन बाते कहला ही पाच-पाच सो रुपईया लेके फ़रं मरवाली है आप दूस साल में नौ और अब आप ब्याज कमा लिए परभू छमा कीजिए परभू इस पर कोई उपाय कीजिए वरना आपकी तक्था पलट जाएगी और सारे बिद्यार्थी जितने भी छात रहे जो सरकार चाहती है हमारे सारे भाई बंदू जितने भी वाई फाई अस्टडी एक इजामपूर है अभिनव सर्मा है राकेस यादव सर है जितने भी लोग है जो भी वीडियो बना रहा है बहुत अच्छा कर रहे है सभी को हाथ जोड़कर तय दिल से मैं धन्यवाद देना चाहूँ चाहूँगा क्योंकि ये विद्यार्थी इस विद्यार्थी जो बिरोजगार है न उसी के बज़ा से हमारा रोजगार है यही बात सच्चाई है और इसलिए हम इनके लिए लड़ेंगे चाहे जो हो जाए धरना परदर्शन होगा पूरे देश में धरना परदर्शन होगा और जाहां ये एरहाय करोर बिद्यार्थी सरक पर उतर गया तो सुन लिजिए ये बिहार से लेकर दिल्ली तक ही लेगा इस बात निस्चित है एक साथ हम है सब के साथ है, सारे छातरा अंदोरल करने के लिए तयार रहे है, एक तो आप वेकेंसी ही कम निकालते हैं, तो जो निकालते हो उकरत कम से कम एक्जाम ले लिजिए, सही से रिजल्ट ले लिजिए, सही से रिजल्ट दीजिए, और एक्जाम सही से ले लिजिए, टाइम से ले प्रभू ये पाप लगेगा अगर इस युवाओं के साथ गरीब के बच्चा ना जिन्रल कंपटिशन के तियारी करता है आर्मी के तैयारी करता है गरीब के बच्चा जाता है कम से कम एकरस आथ है इतना आएना किजिये इप आपका घरा भर चुका है मैंने अपने सर पर जुता माला है अगर वोट मांगने मेरे एडिया में ये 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 घा । हम जुता मारेंगे आप लोगो ये बात पक्का कह देत और हर वेक्ति आपसे हाथ जोर कर बिनती है कि हल्ला बोल, हल्ला बोल, ये नारो लगाईए और सब लोग पहुंचाईए, सब लोग वीडियो बनाईए, जितने भी एडूकेशन से जुड़े हुए हैं, क्योंकि कोई मीडिया वाल आपको दिखाने वाला ये नहीं है, और बस